So welcome back to J V R दोस्तों, आज की अपडेट मैं लेके आया हूँ twelfth pass कैंडिडेट के लिए part time and freelancer job work from home. आपके काफ़ी सारे मैसेज आए जिसके अंदर मेजरली ऑडियंस वो थी जो twelfth pass है और यहाँ पे वो कुछ आवर्स तीन घंटे या पाँच घंटे काम करना पसंद कर रही है, क्योंकि वो ऑलरेडी स्कूल स्टूडेंट या कॉलेज स्टूडेंट है और वो यहाँ पे एक पार्ट टाइम जॉब चाहते हैं जो एक डेडिकेटली कंपनी से मिले और यहाँ पे आप पर डे के तीन सौ से पाँच सौ रुपये अर्निंग कर पाएँ। तो आज की जॉब आपकी इसी के ऊपर होने वाली है और ये जॉब आपकी मल्टीपल डोमेन पे निकली है। It's means काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट प्रोफाइल है और इनमें से कौन सी प्रोफाइल का स्किल सेट आपसे मैच हो रहा है जिससे आप इस जॉब को ले सकते हैं, इसी के ऊपर हम डिटेल डिस्कशन आज करने वाले हैं। अब ये जॉब को अप्लाई करने का जो प्रोसीजर है उसको भी मैं डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा, तो काइंडली एंड हम्बल रिक्वेस्ट की वीडियो लास्ट तक देखें। काफ़ी सारे पर्सन यहाँ पे वीडियो पे क्लिक करते हैं, इन्फॉर्मेशन को जस्ट ओवरव्यू लेते हैं और चले जाते हैं। तो उनसे रिक्वेस्ट करूँगा कि यार वीडियो को ना लास्ट तक देखें, क्योंकि काफ़ी सारी जो प्रॉब्लम्स होती है उसके सोल्यूशन वीडियो के लास्ट में आपको मिल जाते हैं। अदरवाइज आप जॉब अप्लाई करते हैं पर आपको जॉब नहीं मिल पाती। तो वीडियो के स्टार्टिंग में सबसे पहले डिस्कस करते हैं who can apply, कौन कौन ऐसे कैंडिडेट हैं, कौन कौन ऐसे लोग हैं जो इस वीडियो को देख रहे हैं और इस जॉब को अप्लाई कर सकते हैं। फर्स्ट आपकी क्वालिफिकेशन। अगर आपकी क्वालिफिकेशन ट्वेल्थ, कॉलेज, आपका ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन, पर्सिंग ग्रेजुएशन कुछ भी है, आप इस जॉब को अप्लाई कर सकते हो। कोई स्पेशलाइजेशन की डिमांड नहीं करी गई है। सेकंड, एज फैक्टर। आपकी एज किसी भी क्राइटेरिया से बिलोंग करती है। अगर आप यहाँ पे सेवनटीन प्लस हैं तो आप इस जॉब को अप्लाई कर सकते हो। काफ़ी सारे person thirty five, thirty nine के होते हैं जिनके मैसेजेस आते हैं, तो yes you can also apply. मतलब अगर आप ऑलरेडी कहीं पे काम कर रहे हो या आपने एक लंबा गैप ले लिया, आप हाउस वाइफ, आठ दस साल बाद आप ज्वाइनिंग करना चाहते हैं, पार्ट टाइम जॉब चाहते हैं जिससे आप घर पे बैठ के अर्निंग कर सकें, आप अप्लाई कर सकते हो। थर्ड बैरियर आता है आपका लोकेशन। तो इंडिया के किसी भी स्टेट या किसी भी विलेज से आप बिलोंग करते हो, अगर आपके पास इंटरनेट है, अगर आपके पास स्मार्टफोन है, yes you can apply this job. Fourth आपका यहाँ पे बैरियर आता है related to your communication skills. ये मैं इसलिए इंपॉर्टेंस यहाँ पे दे रहा हूँ क्योंकि काफ़ी सारे पर्सन, जब पूरे इंडिया की मैं बात कर रहा हूँ, फॉर एग्जांपल कोलकाता से बिलोंग करते हैं, अब ये जो पर्सन अपनी लोकल लैंग्वेज को प्रायोरिटी देगा, तो yes you can also apply. तो मतलब आप जहाँ से अप्लाई कर रहे हैं आपको मेजरली इंग्लिश आनी चाहिए, मेजरली आपको अपनी लोकल लैंग्वेज आनी चाहिए, तो आप किसी भी जॉब को अप्लाई कर सकते हैं जो अभी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। तो मुझे लगता है कि एवरी सिंगल कैंडिडेट जो इस वीडियो को देख रहा है, मैक्सिमम कैंडिडेट इस जॉब को अप्लाई कर सकते हैं। जॉब अप्लाई करने का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपके लिए अवेलेबल है। आप लिंक पे क्लिक करेंगे, आप हमारी वेबसाइट पे पहुंच जाएंगे। ये हमारी वेबसाइट का इंटरफेस है। यहाँ पे आपको मिलेगी सारी ओरिजिनल ऑफिशियली इन्फॉर्मेशन। अप्लाई आपको यहाँ नहीं करना है, अप्लाई आपको कहाँ करना है, ऑफिशियली वेबसाइट पर। ऑफिशियली वेबसाइट का लिंक आपको वेबसाइट पे मिलेगा। तो हमारी वेबसाइट पे आप सारी इन्फॉर्मेशन चाहें तो क्रॉस चेक भी कर सकते हैं। तो अब यहाँ पे डिस्कस करते हैं कौन कौन सी प्रोफाइल है जिस पे आपको ये जॉब मिलने वाली है।
तो यहाँ पे आपकी फर्स्ट प्रोफाइल आती है फ्रीलांसर, जो कि आपकी करंट अफेयर्स से रिलेटेड है, जहाँ पे आपको पी पी टी क्रिएशन का काम मिलेगा। तो आपको घर पे बैठ के काम करना है, फ्रीलांसर करना है अकॉर्डिंग टू your time, जब आप फ्री हैं मॉर्निंग में, इवनिंग में, कि जैसे अभी करंट अफेयर्स चल रहे हैं कि मोदी जी किस किस कंट्री में घूमने गए, तो आपके ऐसे ही करंट अफेयर्स पे पी पी टी बनानी है। पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन इसको बोला जाता है, जो कि माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के टूल में बनती है। और यहाँ पे ये प्रेजेंटेशन जैसे आप कंप्लीट करोगे आप, तो यहाँ पे आपको टास्क मिलेगा, आप कंप्लीट करोगे और वो अमाउंट आपके अकाउंट में क्रेडिट कर दिया जाएगा। अब उसमें क्या पॉइंटर्स करने हैं, क्या हाईलाइट करनी है, किस टाइप की टेम्पलेट आपको यूज़ करनी है, वो सारी गाइडलाइन आपको यहाँ पे मिलने वाली है। तो ये थी आपकी पहली प्रोफाइल जहाँ पे आपको पी पी टी क्रिएट करनी है। बात करते हैं अपनी सेकंड प्रोफाइल की, जो आपकी डेफिनेटली फेवरेट होने वाली है, social media marketing internship. Basically internship है तो आपको एक डेडिकेटली आवर्स यहाँ पे देने होंगे, पर इंटर्नशिप है तो आपको कम आवर्स देने होंगे और लर्निंग और अर्निंग दोनों फैक्टर आपको यहाँ पे मिलने वाले हैं। तो सोशल मीडिया पे कैसे पोस्टिंग करनी है, क्या चीज़ ट्रेंडिंग पे है, कैसे आपको यहाँ पे सोशल मीडिया को इंगेज करना है, मैक्सिमम आउटपुट लेके आना है जिससे एक ब्रांड वैल्यू क्रिएट हो सके, तो इस टाइप की चीज़ें आपको यहाँ पे कंप्लीट करनी है। और ये सारी चीज़ें जो आपकी रहेंगी वो आपकी कंपनी टेस्ट बुक के बेस पे रहेंगी। तो टेस्ट बुक एक ऐसा स्टार्टअप है जो कि आपका सरकारी या मैं कहूँ गवर्नमेंट सेक्टर के अंदर जॉब्स के अपडेट हो गया, उनका स्टडी मटेरियल प्रोवाइड करता है। जैसे कि आपने सुना होगा एस एस सी, यू पी एस सी, वो ये सरकारी एग्ज़ाम है जिससे आपको सरकारी जॉब मिलती है। तो अगर आप इन सरकारी जॉब को क्लियर करना चाहते हो तो जो स्टडी मटेरियल आपको पढ़ने के लिए चाहिए या जो आपको एग्ज़ाम देने हैं, उसका मॉक एग्ज़ाम हो गए, मॉक आपके टेक्स्ट बुक हो गई, तो वो सारी चीज़ें आपको टेक्स्ट बुक के एंड से मिलती है और आपको यही सारी चीज़ें को सोशल मीडिया पे पोस्ट करके इनके ब्रांड वैल्यू को क्रिएट करना है। तो आप देख सकते हैं यही पांचों पॉइंट्स में चीज़ें मेंशन करी गई है। नेक्स्ट आता है आपका फ्रीलांसर टेली काउंसलर। इसी जॉब के लिए मैं आपको यहाँ पे इतना फोकस कर रहा था, जिसमें पहला पॉइंट लिखा है कि आपको रिस्पॉन्सिबिलिटी निभानी है, आपको असिस्ट करना है स्टूडेंट को to making a best decision. Basically होता क्या है कि कोई पर्सन है, उसे कोई कोर्स ज्वाइन करना है या उस पर्सन को कोई यहाँ पे सर्विस लेनी है टेक्स्ट बुक की, तो वो कॉल करेगा और उससे रिगार्डेड आपसे क्वेश्चन पुटअप करेगा कि अगर मैं यहाँ पे आपकी टेस्ट सीरीज ज्वाइन करता हूँ मुझे क्या बेनिफिट्स मिलेंगे, या अगर मैं आपसे ये मटेरियल खरीदता हूँ तो मुझे क्या बेनिफिट्स मिलेंगे। तो इस टाइप के क्वेश्चन जब आपसे पूछे जाएंगे तो, तो आपको कॉलिंग के अंदर उनको अप्रोप्रिएट आंसर करना है, उनके जो भी प्रॉब्लम है उसको रिजॉल्व करना है। यही सारी चीज़ें आपकी यहाँ पे मेंशन करी गई है कि आपको अच्छे से यहाँ पे आपको डिलीवरी करनी है, सामने वाले पर्सन को कन्विंस करना है, आउट का आउटबाउंड कॉल प्रोसेस रहेगा, इसका मतलब आपको कॉल भी करनी पड़ सकती है। तो ये आपका फ्रीलांसर कॉलिंग होने वाली है, जो आपकी पार्ट टाइम जॉब रहेगी। आप अपने अकॉर्डिंग, अपने सुटेबल टाइम के अकॉर्डिंग इस जॉब को ज्वाइन करके एक अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं। अगर आप में से फिर भी एक रफली आइडिया लोगे तो मंथली अट्ठारह से बाईस हज़ार रुपये पार्ट टाइम में लोग यहाँ पे अर्निंग कर लेते हैं, पर स्टिल डिपेंड आपके क्वालिटी ऑफ वर्क पे, आपके नंबर ऑफ आवर्स पे डिपेंड करेगा। तो ये थी काफ़ी सारी जॉब्स जो आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे लास्ट वन जॉब है आपकी content strategy freelancer B D A sales की।
तो यहाँ पे आपको कंटेंट स्ट्रैटेजी से रिलेटेड काम करना है, जहाँ पे आपके स्किल्स की डिमांड करी गई है कि आप must be having some knowledge related to sales, बेचना, सेल्स से रिलेटेड आपको नॉलेज होनी चाहिए, क्योंकि बी डी ए प्रोफाइल आपकी बिजनेस डेवलपमेंट एसोसिएट स्टैंड करती है। Then after should be have self motivated to work, मतलब आप self motivated person, highly enthusiastic person होने चाहिए। Then after यहाँ पे must be diligent in term of working and reporting आपका होना चाहिए। तो ये वो सारे स्किल्स से अगर आपके पास हैं तो आप इस जॉब को ज्वाइन कर सकते हैं। तो ऊपर यहाँ पे मैंने रिस्पॉन्सिबिलिटी को मेंशन करा है, नीचे वो सारे स्किल्स मेंशन करें हैं जिसके बिहाफ पे आप जॉब को अप्लाई कर सकते हैं। जैसे मैं फ्रीलांसर टेली काउंसलर के अगर स्किल्स आपके साथ डिस्कस करूँ तो पहला है आपका हाई स्कूल आपका कंप्लीट होना चाहिए, इसका मतलब twelfth pass. सेकंड है आप डोमेस्टिक आउटबाउंड और टेलीसोल एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड अगर आपके पास है तो it's really good. Third है अंडरस्टैंड, आपको बेसिक इंग्लिश लैंग्वेज आनी चाहिए एलिमेंट्री लेवल की। फोर्थ है आपकी मिनिमम एज एटीन प्लस होनी चाहिए। फिफ्थ वन है आपका सुपर वर्बल कम्युनिकेशन, आप अच्छे से बात करने के लिए यहाँ पे योग्य होने चाहिए। सिक्स वन है ability to switch your communication style हुआ we means, इसको अगर मैं सिंपल लैंग्वेज में बताऊं, आपका सामने वाला कस्टमर जिस टोन में बात कर रहा है, जिस लेवल पे बात कर रहा है, आपको उसी लेवल पे, उसी कंफर्ट लेवल पे जाके उससे बात करनी है। रेस्ट ऑफ the information आप चाहें तो खुद से रीड आउट कर सकते हैं। अब इन सभी जॉब को अप्लाई करने का पैटर्न क्वाइट सिंपल है, आपको क्लिक करना है, आप ऑफिशियली वेबसाइट पे आ जाएंगे। Then after आपको यहाँ पे देखना है कि टॉप पे दो ऑप्शन है, अप्लाई विद इंडीड और डायरेक्टली अप्लाई। तो आप इंडीड के थ्रू भी अप्लाई कर सकते हैं, डायरेक्ट भी कर सकते हैं। मैं रिकमेंड करूंगा आप दोनों में से कुछ भी कर लें क्योंकि सेम लेवल है। और मैं डायरेक्टली अप्लाई पे क्लिक करूंगा और उसके बाद मुझे नीचे इस फॉर्म को फिलअप करना है जिसमें मेरा first name, last name, email, contact number, उसके बाद मेरा रिज्यूमे आएगा। मेक श्योर ये रिज्यूमे इस A T S friendly, application tracking system friendly होना चाहिए। अगर आप जानना चाहते हैं A T S friendly resume क्या होता है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर करें। Then after आपसे तीन क्वेश्चन पुटअप किए गए हैं जिसके आंसर आपको करने हैं, जिसके अंदर आएगा can you dedicatedly around four hours between ten A M to eight P M, क्या आप चार घंटे दे सकते हैं सुबह दस से लेके शाम के आठ बजे तक, तो मैं रिकमेंड करूंगा यस यहाँ पे मेंशन करें। Then after क्या आप हिंदी फ्लुएंटली बोल सकते हैं, डेफिनेटली। उसके बाद है your highest qualification जो भी आपने कंप्लीट करी है आप यहाँ पे मेंशन करके सबमिट कर सकते हैं एप्लीकेशन को। Then after आपको वेट करना है एक से दो वीक, अगर आपका रिज्यूमे, आपकी प्रोफाइल सेलेक्ट होती है तो एच आर के एंड से आपको कॉल और ईमेल दोनों में ही रिवर्ट बैक आ जाएगा। तो जल्दी से जाइए जॉब को अप्लाई करें और, और कमेंट सेक्शन में अपनी फेवरेट प्रोफाइल मेरे साथ शेयर करें, जिससे नेक्स्ट टाइम भी मैं उसी प्रोफाइल पे मैक्सिमम जॉब्स अपडेट आपके लिए लेके आता रहूँ। तो मैं सचिन चौहान आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो के नेक्स्ट कंटेंट पे, but till then keep learning, keep growing and keep watching J B R.